नमस्कार शिक्षक साथियों, मेरा नाम Anil Das है और मेरे चैनल में आप सभी का जोरदार स्वागत है। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे कि आज यानी तेरह अक्टूबर शाम चार बजे मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी एक वर्चुअल रैली के माध्यम से अपनी चुनावी यात्रा का बिगुल फूंकेंगे, जो अलग अलग वेबसाइट्स में लाइव प्रसारित होगा। इन सभी वेबसाइट्स का नाम आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे और लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। मैं इनके नाम एक बार पढ़ भी देता हूँ। W W W dot J D U live dot com. बाकी चार फेसबुक पेज हैं जो नीतीश कुमार जे डी यू के नाम से है, जे डी यू ऑनलाइन के नाम से है, अशोक चौधरी के नाम से है और संजय झा जे डी यू के नाम से, संजय झा जे डी यू जी। इन सभी वेबसाइट्स पर आज मंगलवार को शाम चार बजे से नीतीश कुमार जी का पहला चुनावी संबोधन लाइव प्रसारित होगा, जिसमें हमें पूर्व की तरह डिसलाइक ही नहीं बल्कि डिसलाइक करते हुए कमेंट्स भी करना है। आप जरूर सोच रहे होंगे कि पहले भी हम ऐसा कर चुके हैं पर क्या फ़ायदा मिला और शिक्षक बहाली जस की तस लटकी पड़ी है। तो दोस्तों बात यह है कि डिसलाइक करने से उन लोगों को एग्जैक्ट मुद्दा समझ में नहीं आता है। कुछ लोग IT cell या विपक्षी दलों का कारनामा समझकर इग्नोर भी कर देते होंगे, परंतु हमें इस बार डिसलाइक करते हुए कमेंट्स भी लिखना है और वो भी अलग अलग कमेंट्स नहीं, क्योंकि इतने सारे कमेंट्स को पढ़ने के लिए कोई नहीं बैठेगा। लेकिन अगर कमेंट एक ही हो और पूरे कमेंट्स सेक्शन में शिक्षक नियोजन नहीं तो वोट नहीं लाइन ही दिखता रहे, तो आप समझ सकते हैं कि इसका कितना गहरा असर पड़ने वाला है। अलग अलग कमेंट्स में हमारे हमारी मांगें कहीं ना कहीं धूमिल पड़ जाती है और हमारा ऊर्जा भी बर्बाद होते रहता है। पर सबसे ज़्यादा ज़रूरी ये है कि आज सभी लोग प्लीज़ आगे आएँ और सबको दो ही लिंक पर कमेंट करना है या डिसलाइक करना है। एक लिंक तो जेडीयू के वेबसाइट पर जो कि W W W dot J D U live dot com है और दूसरा है फेसबुक पेज पर नीतीश कुमार जेडीयू वाले फेसबुक पेज पर। और प्लीज़ एक ही कमेंट करें जो रहेगा शिक्षक नियोजन नहीं तो वोट नहीं। मेरे ख्याल से जिस तरह से अभी चुनावी माहौल जेडीयू और नीतीश कुमार के विपरीत है, जिस तरह शिक्षा मंत्री का जहानाबाद के साथियों ने विरोध किया, पुरजोर विरोध किया, हर जगह जेडीयू के विधायकों का जिस तरह से विरोध हो रहा है उसे देखते हुए एकदम सही मौका लगता है। लोहा गर्म है साथियों, बस हमें हथौड़ा मारना है और वो भी बड़े जोरदार तरीके से मारना है। मित्रों, यह काम करना हमारे लिए इसलिए ज़रूरी है क्योंकि इस काम के करने से आपको शायद चुनाव से पहले एक चरण बहाली का मौका मिल सकता है। ना तो इस काम में आपको पैसे देने हैं, ना ही चंदा देना है और ना ही कहीं जाना है आंदोलन करने के लिए। बस आपको आज शाम चार बजे से जो लिंक मैंने बताया वहाँ कमेंट करना है। ध्यान रहे कि एक ट्विटर कैंपेन नहीं है और अगर जेडीयू के वेबसाइट्स में डिसलाइक या कमेंट करने का ऑप्शन नहीं दे या यूजर अकाउंट मांग ले तो आप फेसबुक के नीतीश कुमार जेडीयू वाले लिंक पर टूट पड़िएगा। यह समझ लीजिए कि अभी नीतीश कुमार की हालत बहुत नाजुक है, क्या पता अंतिम घड़ी में उन्हें सद्बुद्धि मिल जाए और 28 अक्टूबर से पूर्व एक चरण 68 वाले का ही सही करा दे तो ये बहाली सुरक्षित हो जाएगी।
तो मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी जागेंगे और अपने हक की लड़ाई आखिरी सांस तक लड़ेंगे। दोस्तों, कम से कम यह नीतीश कुमार को तो दिखाना ही पड़ेगा कि युवा वर्ग उनसे क्यों असंतुष्ट है और बिहार की युवा इस बार क्या चाहती है। मुझे लगता है कि हमें यह आखिरी कोशिश करनी चाहिए। इसलिए मुंह में पान रखकर आनंद लेने वाले अभ्यर्थी हो या छोड़ो यार क्यों टेंशन लेना है, कोई तो लड़ेगा ही बोलने वाले अभ्यर्थी हो, या सिर्फ न्यूज़ लेने के लिए चुपचाप ऑनलाइन आकर गुमसुम बैठे अभ्यर्थी हो, सभी से प्रार्थना है कि आज शाम चार बजे से, जी आज शाम चार बजे से नीतीश कुमार जी को सिर्फ स्क्रीन पर एक ही कमेंट दिखना चाहिए, नियोजन नहीं तो वोट नहीं, शिक्षक नियोजन नहीं तो वोट नहीं। और आप देखिएगा कि कुछ ना कुछ करिश्मा जरूर होगा। साथियों, यह पहला मौका होगा कि जब जेडीयू और नीतीश कुमार हमारी मांगों को देखेंगे, युवा वर्ग की भावना का सैलाब देखेंगे, क्योंकि इससे पहले हमारी मांगें उन तक डायरेक्ट नहीं जा रही थी, फिल्टर होकर जा रही थी, किसी अन्य स्रोत से जा रही थी। इसलिए इस मौके को हाथ से चूकने मत दीजिए। अपनी मांगों को नीतीश जी तक पहुंचाने का एकमात्र माध्यम है ये वर्चुअल चुनावी रैली। और ये इसलिए भी महत्वपूर्ण हो जाता है दोस्तों, क्योंकि ऐसी वर्चुअल चुनावी रैली में जनता का रुझान देखने के लिए, लोगों का मत देखने के लिए, लोग क्या सोचते हैं, क्या चाहते हैं, ये देखने के लिए पार्टियां पब्लिक कमेंट्स को एक जगह कंपाइल करती है और सभी मुद्दों को गहनता से देखा जाता है, समझा जाता है। तो दोस्तों, वक्त भी ज़्यादा ले चुका हूँ। आप इस संदेश को सभी भाइयों बहनों के साथ साझा करें, शेयर करें और मेरे चैनल पर प्यार बरसाते रहें। धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में।